नाजरीन आदाब इससे पहले हम शमीम हन्फी साब से क्रिशिन चंतर पर बात पर चुके हैं उससे सिलसिले को हम आगे बढ़ा रहे हैं आज हम शमीम हन्फी साब से फिराग गुरुपुरी पर बात करेंगे फिराग हमारी उर्दु शायरी का नहायत ही एहम और मौतबर नाम है और शमीम साब चुके इनकी तालिम इलाभाद से रही है वह वहां उस्ताद थे और शमीम साब से उनकी काफी मुलागाते रही है उनके खुतूत है जो हमारी रेक्ता वेबसाइट पे मौजूद भी है आज हम फिराग गुरुपुरी पे शमीम हन्फी साब से बात करेंगे शमीम साब आपकी बहुत मुलागाते रही तो आपके कैसा पाया हुने आपकी कि अध़ी बात हुए यह बात हुन नहीं क्यों में आगातने में थे शिरही थेसे शृओं की तारीख के सबसे भड़े लिजेंट्स में से कि जैसे गालब के बारे में में मौंंडों के बारे में अथ़ान बारे में अमीर के बारे मैं आप जह उस पर नहिए पर शते तोर में नहिं सकते प क्रथा तरग साथ के दाइरे में इंज प्रोशन मैंने अपनी जिन्दगी के कोई दस वरस लाबाद में गुजारे और वो दस साल कम से कम ऐसे गुजरे हैं जो में फिराख साथ से कई सो अलाखते हुई होगी और जाहिर है कि फिराख साथ की खिदमत में बैठने का उनकी बातें सुनने का बहुत वह बाद बाराज अर्दू में उनकी हैसे बेमिसाल है मसाल को मैंने जो बास्विल की लिखी हुई किताब जब डॉक्टर जांसं के बारे में बास्विल की बास्विल की बैन की हुरूदार जब मैंने पढ़ी तो मुझे ख्याल आया कि फिराख साहब से बड़ा कनवर्सेशनली बातें करने वाला शायद हमारी अद्बी रवायत में कोई और पैदा नहीं हुआ ऐसी गयर मामूली आवाज उनकी उनका लहजा उनके चेहरे का उतार चरहो उनका एक कहना चाहिए कि उनकी आंखें बिलकुल बेकरार आंखें जो कहीं मालू होता थे कि चुप रही हैं बिलकुल एक जै अपको जिस तरीके से अनि एतने चेहरे उनके आते हैं सामने एतनी जो वक्त उनके साथ गुजरा और उनकी बाते ही याद आती हैं मैंने बहुत लिखा हैं उनके बारे में हैं कई मजामीय साधार तो मद्बून लिख्के हूंगे दो किताबें जिनमें वह सारी चीज़ें जबा हो गई हैं तो कैसे बता हूँ आपको कि लेकिन यह कि वह इनसान जितने बड़े थे असकरी सामने एक जुमला बहुत इंटरस्ट लिका है कि कुछ लोग अपनी शायरी से आगे बहुत जाते हैं तो फिराख साथ का मामले भी है कि फिराख साथ की पूरी शक्सियत के जब आदमी बड़ा हो जाता है तो एक इस तरह की रहुनत आजाती है आदमी के अंतर चुक्क आपकी बहुत जारा मुलागाते रही है क्या इस तरह का पाया अपने तो आप जाहरी के बताने से मेरे समझ नहीं पाएंगे इस तरह के रहुनत भी मैंने देखी बहुत से लोगों में लेकिन मैंने खुशक्समती से अपने जमाने के सबसे बड़े अदीबों को बहुत खरीब से देखा और उनमें से एकसरी अदमनों की थी जिनके हैं कोई रवूनत नहीं थी और फिराक साथ तो बहुत कहना चाहिए कि इसके बहुत कि वो उस्ताथ थे मौलिम थे यह नस्वी पढ़ाते थे शौब एंग्रेजी में थे वो अलाबाद नस्वी का शौब एंग्रेजी बड़ा मुंतास डिपार्टमेंट था और वहां के असाथजा में प्रोफसर सतीश चंद्रदेब जो सबरे शौबा थे मेरे जमान आप बाजनों की इज़त सिर्फ इसलिए आप उनका नाम लिल लेते हैं कि प्रोफसर उनके नाम के साथ लग गया वरना यह कि उनकी कोई हैचेती नहीं उस वक्त तो हमारे यहां यह सुरत इहाल थे कि रीडर प्रोफसर लेक्चर यह चीजें कोई बहुत पगहर मामली यह बहुत छोटी नजर आती थी और फराग साथ के एक शाम साथ बताईए जिंदगी रीडर के तो पर गुजारी बाद में प्रोफसर होगे मेरे खाले बहुत कम मुद्ध के लिए उन्होंने उसके बाद ही इंतकाल हो गया उनका तो फराग साथ का हमला यह रहा है कि वह वहां पर थे और अंग्रेजी शुबे में सूरत इहाल यह थी कि फराग साथ की गुफ्तगो और उनके लेक्चर सुनने के लिए जिस तरह लोग जमा हो जाते थे अच्छी बहुत लेगी थी दिन में वो अपना वक्त युरस्टी सिफारिग होने के बाद वो काफी होगस वी जाय और बड़े बड़े शक्सियते हैं यानि डॉक्टर लोहिया से ले करके अगर आप यह देखिये तो कैसे कैसे लोगे पड़ी जावाला नहरू का वतन था अलाबाद और फराग सामित उनके साथ भी रहे बहुत दूनों तक आम धुमन में उनका आना जाना था कॉंग्रिस क अंडर सेक्रिटी पर रहे फिराग साथ और तो अउसाने में हिंदी वारों का बहुत बड़ा हलका था इलाबाद में निराला थे पंत थे बहुत से उस्पता अंदल पंत और बच्छन भी थे और यह तुछ ले गया थे पिर बहुत बाद में लेकिन यह लोग तो रहे हमार कि चच्ची कहानिया तरह दरागी मशूर थी और बहुत जाहर है कि एक कि एक तजस्स होता है लोगों को ऐसे लोग जो जो जरा अनोखे और अंडे बंडे कुछ कहना चाहिए कि अबनॉर्मल यह आम जो यह माशरे की जो आम शर्ते होती हैं अखलाकियात की और उनसे मुक्त कि और अना होती है तो हैं जो इसलिफ लोग दिखाई दे तो वह लोगों फराग साथ सब्सक्ते नहीं को देख लिखते लोगों कि इसको क्या कहिए दे बहुत मुपट थे और लेकिन यह गए मामूली आउसाफ के भी आदमी थे हो मैने जैसा कि आपसे बता है कि उनकी जैस वसीरत की वो रोशनी जो मुझे फिराफ साब लिए वो बहुत कम लोगों में दिखाई गे दिखती है। दूसरी बात दी कि मैंने जैसा कि आप से बताया है कि गुफ्तुगू करने का अउनर जिस तरह फिराफ साब को आता था। मैंने मजगून लिखा था एक और सल्सले रोजो शब जो मेरी किताब जो फिराफ साइर उशक्स में शाय शामिल ही मजगून। अब कई किताबों में शामिल है। यह हिंदी भी छपकिया है। तो उससे आपको अंदाज होगे कि एक शबा सिशान तक अब वक्त अपना किस तरह गुजारता था तो जाहरी कि अलावाद मस्की में तो फिराफ साफ उस्वत महां भी एक लीजन्ड बन चुके थे यह था बहर मामूली जी शमीन साब बात करते हैं उनकी शायरी पे एक तरफ असकरी हैं जो उन्हें बड़ा शायर मांते हैं एक तरफ शम सुलामान पारुकी है जो यह कहते हैं कि उन्हें रिवायत का इतना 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 इल्म नहीं था फिराफ को और एमन मुश्ताक को नासर काजमी फिराफ से अच्छे बेहतर या बड़े शायर है आप इसे किस तरह देते हैं ढें हर आदमी को ये चम्हूरियत है अदब किसे ब्रिद चो कोई जम्हूरियत है हर एक को अपने राह कायम करने का आपनी बात चैने का है कोई राह कायम लिख्ये गें, उसमें जाहरी कि यह आर्सकरी सहब उवनके बाधादा शागिर्थ थे, अउनकरी की घुर्ण वर्वादां उन coupon का ही एपीW इक कि उसकरी सहाब कि प्रीं आप्यों. चाहरी का मामला यह की बाधादां का क्यी या फिर्णा शायरी भी रिक और आजाए हैosh in रवायत बनी हुई है उससे जिस तरीके उसको निगेट करती है उसकी नफी करती है यह जुरत फराख साथ के दौर में किसी किया हो तो नहीं दिखाई नहीं दो शायर मुझे नजर आते हैं उस दौर में फराख और यगाना जिनकी हाँ आपको मालू होता है उतनी रवायत पर एक हद्त तंसीख झाँशने की ताकत यह लोग रखते हैं तो फराख साथ किया भी यह है और फराख साथ किया आप माला यह यह कि कई रवायतें एक साथ यज्या हो गई है हिंडी की रवायत यानि हिंदोस्तान की रवायत फराख साथ को संस्क्रिद इज्जर सगयर मामुल हैं उनको फिराखसाब की इसने भी आई थी जाहरी कि वो एक तो उस तुनसी दास को सूर दास को केशव दास को ये कबीर को जिस तरह फिराखसान पढ़ाता उर्दू किसे और शाहिनी को नहीं पढ़ा होगा उस तरीख ऐसे फिर ये कि व अंग्रेजी को स्ताथ थे अंग्रे तो ये रवायत ये रभायत ये उर्दू के कितने शायरों के हिस्से में आई इंग्रेजी जाहियरों में कितने लोग हैं। मुझे याद है कि जो फिराख साहब ने जो किताब लिकी और्दु की इश्किया शैयरी, जाहरी है। बिल्कुल जौानी के जमांई ज मांद है, तो फैस की दो नद्बों उन्हें उसमें तल आपपीब से और तनहाई। और यह कहा कि हमारी जो सबसे अच्छी इश्किया शैय हुई है उसकी दो मिसाली है जाहिए कि फैस की ये नजमें उसक्त को शायद मजमुगा भी नहीं पाता फैस का जब रही है तो उस जमाने तो एक ये रवायत जो अंग्रेजी के रास्ते से फराख साथ तक आई और तीसी रवायत वो जो अर्दू की रवायत थी जिसके मांने के नुकलियस तक फौरन पहुंच जाता है आपने अपने काम की चीज़ उठाई और वहां से रुखसत हो जिए तो फराख साहब ने उस तरह बिला शुबा नहीं पढ़ा जिस तरह एक गभी तालिमिन चीज़ों को रखता है या बार बार बढ़ता है और याद करता है लेक अर्फ उर्दू के साहबे कहना चाहिए कि जो एक जबान शौरा थे उनका जो मतालिय जस तरह बोकार अभी अपने इल्म में अजाफे के लिए कर रहा है एक अपने बसीरक में अजाफे के लिए अपने लुष्फ के लिए तो फराख साहब की शाहिदी में इन तमाम और यही वज़े है कि फिराग साम देखे नजम के वो शायर नहीं है, गजल के शायर है, रुबाइया उनकी मशूर है, लेकिन नजमों में आधी रात और परचाईया, दो नजमें फिराग साब के ऐसे नजमें हैं जैसी अर्दू की नजम की पूरी तारीख में आपको इन होगी मनदू, तम उल्यों की दुकाने कहीं कहीं हैं, खुली कुछ उंकती हुई, बढ़ती हैं शायराहों पर, सवारियों की बड़े गंगरों की जनकारे, खड़ा हो उसमें चुपचा पर सिंगार कप्या, दुरहन हो जैसा है, या कि सुगन से बहुँ चाल, कि जैसे सैक् अदाए खास से एक साथ बाल खूल दिये, या ये कि फराख साब उसी नजम में जहां, क्या है कुछ और, उसी में सितारे हैं कि जहां पर हैं आसमों का कफंद, खयात पर देश शर्द में बदलती है पहलू, कुछ और जाद चला आधी रात का जादू, जमाना के इतना लड खाने के शायरों में, ना अर्दू किसी खजल गुआ, फराख साब के मासरें कौन थे, बेजिगर साथ थे, उनके मासरें में, फानी थे, असगर थे, हस्रत थे, ये सब ये उनके सीनियर कॉर्णरम्ड डिरीज्स थे, लेकिन ये दोर रहा है, सब सो बड़े शायरों को जो नमाइंदा तरी, फराख की शायरी इन सबसे मुक्तलिफ है, और फराख के हां जो एक कहना चाहिए कि एहसासात में, जो गहर मामूली अर्दियत के बावजूद, जो कहना चाहिए कि एक नजाकत जो मिलती हों क्यां, वह बहुत, ऐसे शेर मुझे कभी-कभी मैं सोचता गजल की पूरी रवायत में, आप कहां लूटते हैं, कहां वो खल्वतें दिन रात की, और अभी आलम है, कि जब मिलते हैं, दिल कहता है, कोई तीसरा भी हो, कहां का वस्ल तनहाई निशायत भेस बदला है, तेरे दंबर के आ जाने को, हम भी क्या समझते हैं, तमाम खस्तग आमेज लेजा भी उनकी घजलों मिलता है, कहीं एक लाफ पूरी पूरी घजल में, तो है सर बसर कोई दास्ता, है अजीव आलम एंजुमन, ये सकूत नास जबाँ जबाँ ये निगाहे नास सुखन सुखन, कभी हो सका तो बताऊंगा, तुझे राज आलम ए खेर रश्त, क कि मैं रह चुका हूँ अजली से कए, इस तो कए, अरमन, कोई मेरी आख से देखता, तरही बस में आसके वो सतें, वो हरे एक गोशा मकाम मकाम हो, हरेक लमए जमन, जमन, कि ये कि वो है घंचा घंचा जो देखिये, चूम ये तो दहन दहन, कोई मेरी आख से देखता, कभी कि रात को देख ले किसी सांस लेते चराफ को कि खजल हुई ते शौर में वही खस्तेगी यह वही तकन कि तमाम मसकने आहुआ है दम-खुमार तेरा बदन पूरी खजल में आप देखिए कैसे कैसे तलाजमी आएं हैं हो क्या क्या मदामीन आएं फ्राफ एक जो है तरास उनकी मेरा मवजू फारुकी साथ नहीं है तुम बखातिब भी हो गरीब भी हो तुमको देखें कि तुमसे बात करें इस शेर का अपना एक जादू है मज़ा है मेरा जहन कभी नहीं जाता कि इसमें भरती गलस कौन सा है और कौन सा लफ जो है इसके बगार का इस तरीके तो अगर करना शुरू करेंगे अदब को तो माफ कीजेगा आप अदब के बेश्टर अच्छे हिस्सों को आप अरत कर देंगे क्योंकि काम की बात तो कभी-कभी यह होता है फिराख साथ कहा करते थे कि कभी-कभी घजल में एक शेर दो शेर काम के होते हैं बाकी पूरी घजल वकवा अधिया जाख साथ के एक तरी के नाहमबारी जरूर मिलती है इसमें कोई शक्नी कि उनके लहेजें में एक तरह के नाहमबारी है जैसे इस तरह की मिसरे कोई और नहीं कह सकता था हिंदी आमेज अलफाज कर इस तरह करते हैं अपके घजलों भी जमी खिलाफ भाई यहा ना बांदो ना हो तुम्हें कोई चराव जले से तुम्हें जहां भी रहो फुकारता है यह कहकर अभी यहां से ना जाओ एक प्रोजई कंदास जैसे उनकी बहुत से खजलों में है ना बड़ी उदासरात वाली रदीव के खजलें इसी खंडर में कहीं कुछ दियें टूटे उर्दु खजल को जिस से तो इक तरी कि नाहमवारी उनके हां बेशक मिलती है फिराख साब के एक कांप्रेक्स भी था मेरा ख्याल यह है कि जरूर था जिस पर वो पर्दा भी कभी कभी डालने की कोशिश करते थे वो यह था कि वो जबान यह जानते थे कि वह उर्दुन की लहजे में बातें करते थे हिंदी जबान से उनको दिल्चस्पी थी और यह तो यह सब साथ फिराख साब में लेकिन जो एक तखलीकी जसारत मिलती है उनके हां एक कहना चाहिए च्छलां मिलती है एक जस्त लगाते हैं जिस तरीके से हो और ऐसे अलफाज ढून के ले आते ह हैं कि जो घर शायराना कहे जाएंगे या इस तरह के बाद तो यह साई है मुझे यही खुगियां दिखाए देती हैं किसी को यही आई नजर आते हैं तो इसमें तो यह तो बात एक अलगा जाए जैसे सर फिराख और फिराख के बात का जो आहद है फिराख के जो कंटम्पर हमारे सामने हैं और जिसके लिए शम्सरामान फारुकी ने कहा भी कि हैं मुझताक और नासर काजमी जो हैं बूम से बड़े शायर हैं आपने कभी इस मसेले पर गोर फरमाया कि पाकिस्तान में और हिंदुस्तान में दोनों मुलकों में नई गजल की जब रवायत शुरू हमारे ने एक इनगाब किया घजल के लाम से फिराघ साप किया उन्होंने घजल के लाम से सबीरावारों धिचा भार वाल लोन चाहपा था और एक इन्तखाब यह खनारा आजमी ने किया जो notar के पहरे नुमाइंदा शाहर हिंदुस्तान में नासर काजमी के ठाजमी ऑनलि तो कहना चाहिए कोई वज़ तो थी कि अर्दू का नया शायर वो चाहे पाकिस्तान थे हिंदुस्तान में वो उसने इपना रोल मॉर्डिल इसको बनाया, फिराग को बनाया और किसी चाहिए, थाद थे, असौर थे, जिगर थे, यगाना थे, और किसी की तरफ तो लोग नहीं से डॉक्टर आफताब एहमद जिनोंने गालिब पर भी किताब लिखी है गालिब आशुफता नावा नासिर काजमी की से भी उनकी दोस्ती थी एक वाकिया उन्होंने लिखा है कि एक बार मुझे नासिर काजमी मिले और बहुत देर तक बात की हुए फराग साब कर जिक्र नह उन्होंने कि भई मैं आपसे मिलना चाहता हूँ फराग साब बात ने करेंगे फराग पर मेरे कुछ मदामी उन्होंने आप पढ़ रखे थे तो नासिर काजमी को लिखा कि उस दिन उससे कोई बात नहीं की फराग पर करने लेकिन जब रुखसत हो गया तो चलते तो दो दो किसमें शाहिरी क्या है ये तो सहल मुंतना की भी एक ऐसी मिथाल है जिसमें कहने से कि आम बोल चाहिए जैसे होती है उस तरीखी की एक अजीव ग़ली ये माना जिंदगी है चाहर दिन की बहुत होते हैं यारों चाहर दिन भी तो ये फराग साब पर लेकिन सर फराग साब अहमद मुश्टाफ खुद बहुत अहमद मुश्टाफ मेरा ख्याल है इस जुम्ले पर खासे शर्मिंदा हुए हैं कि जहां उनका मवाजना फराग साब से किया गया तो मेरे तो दोस्त हैं अहमद मुश्टाफ भी तो उन्होंने हमेशा इस वराग के पसंदीद है शायर भ जिसने फिराग की बलाई से इंकार किया हूँ यह फिराग के फैजान से जिसने इंकार किया हूँ फिराग से सबने फाइदा उठा है नाजरीन ये थे शमीम हन्फी साहब जिन से आज हमने फिराग गुरुखपूरी पर बात की और मुझे लगता है कि इस वक्त फिराग पर इन से अच्छी गुफ्तूब जाहिर है फिराग गुरुखपूरी इतना वसी इतना बड़ा टॉपिक है कि उस पे तो बहुत घंटू चाहिए और फिर जब शमीम साब उन पर बात करें जिनकी बाकाइदा फिराग साब के साथ उठना बैठना रहा है और फिर फिराग साब पर बहुत सारे मजामेर लिखें हैं किताबे आई हैं तो चूकर वक्त हमारे पास कम है हम इतने ही गुफ्तूब कर सकते थे और इसके बाद भी इंशाल्ला कभी चमीम साब को जहमत देंगे और फिराग गुरुखपूरी पर मजीर गुफ्तूब होग